ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन पक्की। टीम से बाहर हुए तीन तीन तूफानी खिलाड़ी। अचानक इस खतरनाक खिलाड़ी की हुई टीम में वापसी। भारतीय टीम की अग्निपरीक्षा अब करीब है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाली टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला पर्थ में 22 नवंबर से खेला जाएगा। भारतीय टीम के लिए ऑस्ट्रेलिया का दौरा कभी भी आसान नहीं रहा है। इस बार भी तमाम तरह की दुश्वारियाँ हैं जिनसे पार पाना होगा। इस बीच समझ लेना चाहिए कि पहले टेस्ट में टीम इंडिया रोहित शर्मा और शुभमन गिल की गैर मौजूदगी में किस प्लेइंग इलेवन के साथ मैदान में उतर सकती है। भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया सीरीज के पहले टेस्ट में रोहित शर्मा नहीं होंगे। माना जा रहा है कि वे दूसरे टेस्ट तक ऑस्ट्रेलिया पहुँच जाएँगे। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि यशस्वी जायसवाल के साथ कौन सा बल्लेबाज होगा जो उनके साथ ओपनिंग करता हुआ नजर आएगा। इसमें अभी की बात करें तो सबसे प्रबल दावेदार केएल राहुल को माना जा रहा है। वैसे तो अभिमन्यु ईश्वरन का भी नाम है, लेकिन अभी उनका फॉर्म कुछ खास नहीं है। वैसे तो केएल राहुल के बल्ले से भी रन नहीं बन रहे हैं, लेकिन अनुभव का फायदा केएल राहुल को मिल सकता है और पूरी संभावना है कि वे बाजी मार ले जाएँगे। इसके बाद तीन नंबर पर विराट कोहली का आना पक्का है। इससे पहले उनकी जगह को लेकर छेड़छाड़ की गई थी, जो फायदे का सौदा साबित नहीं हुई। विराट कोहली का तीसरे नंबर पर आना ही सही रहेगा, क्योंकि वे इस टेस्ट टीम के सबसे अनुभवी खिलाड़ी हैं। इस बार ऑस्ट्रेलियाई टीम अगर किसी भारतीय खिलाड़ी से खौफ में है तो वे विराट कोहली ही हैं। वे अगर चल गए तो बाकी टीम उनके इर्द गिर्द खेलकर मैच में बढ़त बनाने की कोशिश कर सकती है। शुभमन गिल चोटिल हो गए हैं, वे भी पहला मैच मिस करते हुए नजर आएँगे। ऐसे में माना जा रहा है कि देवदत्त पडिक्कल को उनकी जगह मौका दिया जा सकता है। देवदत्त ने अभी तक एक ही टेस्ट मैच खेला है, उसमें वे ठीक-ठाक प्रदर्शन करने में कामयाब रहे थे, लेकिन अब उन्हें दूसरा मौका मिलने की पूरी संभावना है, जिसका फायदा उन्हें उठाना होगा। इसके बाद ऋषभ पंत भी प्लेइंग इलेवन का हिस्सा रहेंगे। बात अगर इसके बाद की करें तो ध्रुव जुरेल को भी मौका दिया जा सकता है। उन्होंने हाल ही में भारत ए की ओर से ऑस्ट्रेलिया ए के खिलाफ शानदार बल्लेबाजी की थी, उसी के चलते उनका दावा मजबूत माना जा रहा है। टीम में ऑलराउंडर के तौर पर रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन को मौका दिया जा सकता है। हालाँकि यह देखना होगा कि पिच किसकी मददगार होगी। अगर पेसर्स के लिए मदद पिच में मिली तो नीतीश कुमार रेड्डी टेस्ट डेब्यू करते हुए नजर आ सकते हैं। इससे जडेजा और अश्विन में से किसी एक को बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है। जसप्रीत बुमराह पर होगी दोहरी जिम्मेदारी, कप्तानी भी वही करेंगे। तेज गेंदबाजी आक्रमण की जिम्मेदारी जसप्रीत बुमराह पर होगी। वे इस मैच में रोहित शर्मा की गैरहाजिरी में कप्तानी भी करते हुए दिखाई देंगे। उनके साथ मोहम्मद सिराज, आकाशदीप और हर्षित राणा को मौका दिया जा सकता है। हर्षित राणा काफी वक्त से टीम इंडिया के साथ ट्रेवल कर रहे हैं, लेकिन अब लगता है कि वो दिन करीब है जब वे भारत की ओर से पहला मैच खेलते हुए यानी डेब्यू करते हुए दिखाई दें।
ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट में भारत की संभावित playing eleven Yashasvi Jaiswal, KL Rahul, Virat Kohli, Devdutt Padikkal, Rishabh Pant, Dhruv Jurel, Ravindra Jadeja, Ravichandran Ashwin, Jasprit Bumrah, कप्तान, मोहम्मद सिराज, आकाशदीप।